नमस्कार दोस्तों, ये video editorial compilation for mains का पार्ट है। आप प्लेलिस्ट में जाके एडिटोरियल की वीडियोस पेपर वाइज और टॉपिक वाइज देख सकते हो। और अगर आप दिसंबर 2019 के बाद की वीडियोस को देखना चाहते हो तो वीडियो के नीचे मौजूद ज्वाइन बटन की सहायता से आप मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हो। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से और इवन ऐसे से भी इस आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। ये आर्टिकल लिखा गया है दीपक नैयर के द्वारा। देखो 1820 में एशिया एक बहुत बड़ी पावर थी। एशिया की पॉपुलेशन वर्ल्ड की टोटल पॉपुलेशन का ऑलमोस्ट टू थर्ड थी और वर्ल्ड की टोटल इनकम में एशिया के द्वारा कंट्रीब्यूट किया जाता था 50 परसेंट से ज़्यादा। वर्ल्ड में जितनी टोटल मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्शन होती थी उसमें से आधे से ज़्यादा कंट्रीब्यूशन होता था एशिया का। लेकिन उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद देखो एशिया की विभिन्न कंट्रीज को वेस्टर्न कंट्रीज ने अपनी कॉलोनी बनाना स्टार्ट कर दिया। जैसे इंडिया को कॉलोनी बनाया गया ब्रिटिशर्स के द्वारा, उसी प्रकार से अलग अलग देशों को कई वेस्टर्न कंट्रीज ने अपनी कॉलोनी बनाया, जैसे फ्रांस, डच, ब्रिटिशर्स, पुर्तगाल, इन सबने। तो एशिया की पोजीशन वीक होना स्टार्ट हो गई। कॉलोनिज्म के चलते एशिया की पोजीशन इतनी ज़्यादा वीक हो गई कि 1962 आते आते एशिया के द्वारा वर्ल्ड की टोटल इनकम में कंट्रीब्यूट किया जाता था सिर्फ 15 परसेंट। सोच के देखो, कहाँ तो 1820 में वर्ल्ड की टोटल इनकम में एशिया के द्वारा कंट्रीब्यूट किया जाता था 50 परसेंट से ज़्यादा, लेकिन कॉलोनिज्म की वजह से ये कंट्रीब्यूशन 15 परसेंट के आसपास रह गया। और वर्ल्ड की टोटल मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्शन में एशिया का कंट्रीब्यूशन रह गया ऑलमोस्ट 6 परसेंट के आसपास। 1970 तक भी एशिया सबसे ज़्यादा गरीब कॉन्टिनेंट्स की श्रेणी में शामिल था। 1970 के आसपास एशिया के ज़्यादातर कंट्रीज़ में इकोनॉमिक और सोशल जो इंडिकेटर्स हैं वो काफ़ी ख़राब परफॉर्म कर रहे थे। देखो, काफ़ी फेमस राइटर हैं गुन्नार मिर्डल, इनकी बुक है एशियन ड्रामा। अपनी ये बुक में काफ़ी पैसिमिस्टिक रहते हैं एशिया के डेवलपमेंट प्रोस्पेक्ट्स के बारे में। मतलब इनको लगता है जिस प्रकार की सिचुएशन है एशिया के विभिन्न देशों में एशिया डेवलप नहीं कर सकेगा। खास करके इंडिया पे फोकस करते हैं गुन्नार मिर्डल। ये कहते हैं इंडिया जो है वो एक सॉफ्ट स्टेट है। सॉफ्ट स्टेट मतलब इंडिया अपने ही कानूनों को ठीक से इंप्लीमेंट नहीं कर पाता। फॉर एग्जाम्पल लैंड रिफॉर्म्स, आज़ादी के बाद आपको पता है काफ़ी सारे प्रयास किए गए थे लैंड रिफॉर्म्स लाने के लिए, लेकिन वो प्रयास सफल साबित नहीं हुए। यानी लैंड रिफॉर्म्स हमारे देश में अच्छे से नहीं आ सके। अगर लैंड रिफॉर्म्स आ जाते आज़ादी के बाद तो शायद आज सिचुएशन कुछ और होती। लेकिन इतना कुछ डिस्कस करने के बाद 1970 के बाद एकदम से पिक्चर फिर से चेंज होना स्टार्ट हो गई। समझ रहे हो चीज़ को? 1820 में एशिया बड़ी पावर थी, उसके बाद कॉलोनिज्म आया। 1820 से लेके 1970 तक एशिया की कंडीशन काफ़ी ख़राब रही, लेकिन 1970 के बाद एकदम फिर से एशिया की जो कंडीशन थी वो इंप्रूव होना स्टार्ट हो गई और पिछले 50 सालों में एशिया का बड़े स्केल पर इकोनॉमिक ट्रांसफॉर्मेशन हुआ, इकोनॉमिक प्रोग्रेस आई, लोगों का जो इनकम लेवल था वो इंप्रूव हुआ। आप 2016 के आंकड़े देख लीजिए। 2016 में वर्ल्ड की टोटल इनकम में एशिया के द्वारा कंट्रीब्यूट किया जाता था 30% और वर्ल्ड में टोटल जो मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्शन होती थी उसमें से 40% कंट्रीब्यूट किया जाता था एशिया के द्वारा 2016 में। वर्ल्ड के टोटल ट्रेड में एशिया का कंट्रीब्यूशन था ऑलमोस्ट 33%। कहने का मतलब देखो यही है कि पिछले 50 सालों में एशिया की जो ग्रोथ स्टोरी है वो पूरी तरह से ट्रांसफॉर्म हो गई है। अगर आप ग्राफ बनाओगे तो ग्राफ इस प्रकार से बनेगा। 1820 में एशिया का लेवल अगर यहाँ पर था तो उसके बाद कॉलोनिज्म की वजह से एशिया ने डिक्लाइन करना स्टार्ट किया और पिछले 50 सालों में एक बार फिर से एशिया का जो इकोनॉमिक लेवल है वो ट्रांसफॉर्म हो गया है। हालांकि 1820 में जो एशिया का लेवल था अभी तक वो लेवल एशिया ने नहीं हासिल किया है, लेकिन फिर भी जो एशिया की ग्रोथ स्टोरी है वो अनप्रेसिडेंट है, मतलब अभूतपूर्व है। हमारे एशिया में अभी जो पर कैपिटा इनकम लेवल है वो वर्ल्ड के एवरेज पर पर कैपिटा इनकम लेवल की तरफ कन्वर्ज कर रहा है। हालांकि देखो कई वेस्टर्न कंट्रीज ऐसी हैं जहां पर पर कैपिटा इनकम लेवल बहुत ही ज़्यादा है, तो अभी उतना per capita income level Asia की कंट्रीज का नहीं है, लेकिन फिर फिर भी धीरे धीरे जो गैप है वो कम हो रहा है। इसके बाद आर्टिकल में बोला जाता है कि दे, देखो एशिया में कई सारे कंट्रीज हैं, डाइवर्सिटी काफ़ी ज़्यादा है एशिया में, ज्योग्राफिकल साइज सेम नहीं है, अलग अलग है, हिस्ट्री अलग अलग है, कॉलोनियल लिगेसी अलग अलग है, अलग अलग तरह से नेशनलिस्ट मूवमेंट चली, मतलब अलग अलग ढंग से आज़ादी हासिल की एशिया के विभिन्न कंट्रीज़ ने। और नेचुरल रिसोर्सेज सभी कंट्रीज़ में एक जैसे नहीं है, किसी देश के पास ज़्यादा है, किसी देश के पास कम है, पॉपुलेशन भी किसी देश की बहुत ज़्यादा है, किसी देश की बहुत कम है, इनकम लेवल और पॉलिटिकल सिस्टम भी अलग अलग है। कोई एशिया का कंट्री मार्केट पर रिलाई करता है, मतलब ओपननेस ज़्यादा है इकोनॉमी में, लेकिन कई देशों में ओपननेस नहीं थी, स्टेट का कंट्रोल काफ़ी ज़्यादा था। फॉर एग्जांपल चाइना की इकोनॉमी पर शुरुआत में स्टेट का कंट्रोल काफ़ी ज़्यादा था, लेकिन धीरे धीरे रिफॉर्म्स आना स्टार्ट हुए एशिया की कंट्रीज़ में। जैसे देखो चाइना में एलपीजी रिफॉर्म्स आ गए थे 1978 में, इंडिया में एलपीजी रिफॉर्म्स आए उन्नीस सौ इक्यानवे में।
इसी प्रकार से पॉलिटिकल सिस्टम भी सेम नहीं है। कई देशों में अथॉरिटेरियन रेजीम रूल करता है, जैसे चाइना में या फिर वेस्ट एशिया की कई कंट्रीज़ में, और कई देशों में पॉलिटिकल डेमोक्रेसी है, जैसे जापान में, इंडिया में, और आइडियोलॉजीज भी अलग अलग हैं। चाइना जैसे देशों में कम्युनिज्म प्रैक्टिस होता है, वियतनाम में भी, और सिंगापुर जैसे देशों में कैपिटलिज्म का बोलबाला है। डेवलपमेंट आउटकम जो है वो भी देखो एशिया की कंट्रीज़ की अलग अलग रही है। मतलब सभी देशों ने सिमिलर आउटकम नहीं अचीव की है। किसी देश में डेवलपमेंट ज़्यादा आई है, किसी देश में कम आई है। जैसे जो ईस्ट एशियन कंट्रीज़ हैं, साउथ कोरिया, जापान, यहाँ पर देखो डेवलपमेंट बहुत ज़्यादा आई है। ये अभी वेस्टर्न कंट्रीज़ का मुकाबला कर रहे हैं। जबकि कुछ देश ऐसे हैं जैसे म्यांमार, थाईलैंड, ये काफ़ी तेज़ी से ग्रो कर रहे थे, लेकिन उन्नीस सौ सतानवे के आसपास क्राइसिस आ गए इन कंट्रीज़ में, तो इनकी डेवलपमेंट की जो रफ्तार थी वो कम हो गई। जैसा हमने एक आर्टिकल भी डिस्कस किया था, मिडिल इनकम ट्रैप में फंस गए हैं ये देश। मतलब जापान और साउथ कोरिया ने जो तरक्की हासिल की उस लेवल पर ये देश नहीं पहुंच पाए। और चाइना तो स्टार परफॉर्मर है ही। पिछले 30 सालों में चाइना ने इतनी तेज गति से डेवलपमेंट हासिल की है या फिर इकोनॉमिक ग्रोथ रेट अचीव की है, इतना तेज गति से तो यूएसए भी नहीं बढ़ पाया था। यूं कहा जाता है यूएसए ने जो कुछ 100 सालों में हासिल किया, चाइना ने वो सब कुछ 30 सालों में हासिल कर लिया। इतनी तेज गति से चाइना आगे बढ़ा है। इसके अलावा अगर हम बात करें इंडिया, बांग्लादेश, वियतनाम, इन देशों की भी ग्रोथ परफॉर्मेंस पिछले 25 सालों में काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव रही है। हालांकि देखो ये बात सच है, इन देशों की जो ग्रोथ परफॉर्मेंस है वो China, Japan, South Korea, even Singapore, इन देशों के मुकाबले की नहीं रही है, लेकिन फिर भी आप कह सकते हो ग्रोथ परफॉर्मेंस इंप्रेसिव है। अगर हम बात करें श्रीलंका की, श्रीलंका की ग्रोथ परफॉर्मेंस रिस्पेक्टेबल रही है, सम्मानजनक। टर्की की एवरेज ठीक ठाक रही है। पाकिस्तान, फिलीपींस, इनकी ग्रोथ परफॉर्मेंस रिलेटिवली काफ़ी खराब रही है, पुअर रही है। कहने का मतलब देखो यहाँ पर यह है, एशिया के देशों को जैसे ही आज़ादी हासिल हुई 1950 के आसपास, तो इकोनॉमी के क्षेत्र में भी उनको मौका मिल गया अपनी इकोनॉमिक पॉलिसीज को खुद से डिसाइड करने का। तो उन्होंने नेशनल डेवलपमेंट के ऑब्जेक्टिव्स डिसाइड किए और उन ऑब्जेक्टिव्स को धीरे धीरे अचीव करना स्टार्ट कर दिया पॉलिसी को फॉर्मुलेट करके। और जैसे ही इन देशों में पर कैपिटा इनकम लेवल बढ़ा, सोशल इंडिकेटर्स भी ट्रांसफॉर्म होना स्टार्ट हो गए, लिटरेसी लेवल बढ़ा, हेल्थ सेक्टर में सुधार आया और लाइफ एक्सपेक्टेंसी का जो लेवल है वो भी इंप्रूव हुआ। गरीबी पहले काफ़ी ज़्यादा हुआ करती थी, गरीबी में काफ़ी ज़्यादा कमी आई। लेकिन देखो एक बात ये भी मेंशन करने लायक है, अभी भी एशिया के कई देशों में पॉवर्टी काफ़ी ज़्यादा है।
इनइक्वालिटी काफ़ी ज़्यादा है। इनइक्वालिटी मतलब अमीर और गरीब के बीच की जो खाई है बहुत ज़्यादा है एशिया के ज़्यादातर देशों में। इसके बाद आर्टिकल में कहा जाता है कि पिछले 50 सालों में एशिया ने जो पूरी तरह से ट्रांसफॉर्म किया है, इस ग्रोथ स्टोरी में स्टेट का बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है। स्टेट ने कैटलिस्ट का काम किया है, सपोर्टर का काम किया है। देखो, स्टेट ये डिसाइड करता है कि मार्केट बेस्ड इकोनॉमी होगी या फिर स्टेट सेंट्रिक इकोनॉमी होगी। वो स्टेट्स जिन्होंने एक बैलेंस इस्टेब्लिश करने का काम किया है, मतलब जहाँ आवश्यकता है वहाँ इकोनॉमिक पॉलिसीज को अपने पास रखा है, लेकिन जहाँ आवश्यकता नहीं है वहाँ पर मार्केट को प्रमोट किया है, तो उन देशों ने ज़्यादा अच्छे से डेवलपमेंट हासिल की है। लेकिन वो देश जो इस बैलेंस को अच्छे से इस्टेब्लिश नहीं कर पाए हैं, वहाँ पे डेवलपमेंट का लेवल ज़्यादा नहीं रहा है। इस पॉइंट को मैं फिर से बता देता हूँ। एक तो देखो मार्केट इकोनॉमी होती है, जैसे वेस्टर्न कंट्रीज की इकोनॉमी है, सब कुछ मार्केट के द्वारा डिसाइड किया जाता है कि क्या प्रोड्यूस होगा, कैसे प्रोड्यूस होगा, कितनी मात्रा में प्रोड्यूस होगा। एक यूएसएसआर की इकोनॉमी थी, सब कुछ स्टेट के द्वारा डिसाइड किया जा रहा है क्या प्रोड्यूस करना है, कहां पर करना है, कितनी मात्रा में प्रोड्यूस करना है। समझ गए? ये एक प्रकार से डिफरेंस है कैपिटलिज्म के बीच और सोशलिज्म के बीच। और देखो वो देश, for example South Korea, Taiwan, Singapore, इन्होंने विभिन्न सेक्टर्स में अपनी पॉलिसीज को कोऑर्डिनेट किया नेशनल डेवलपमेंट ऑब्जेक्टिव्स के अनुसार। इन्होंने कैरेट और स्टिक दोनों अप्रोच की सहायता ली अपने एजेंडा को इंप्लीमेंट करने के लिए। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर कुछ इकोनॉमिक एरियाज ऐसे थे जिनमें इन्होंने इंटरफेयर कम किया, इन्होंने इंसेंटिव दिए इंडस्ट्रीज को कि अगर आप ऐसा करते हो तो आपको फायदा होगा, मॉनेटरी और दूसरी तरह का भी बेनिफिट आपको होगा। लेकिन कुछ इकोनॉमिक एरियाज में इन्होंने डंडा दिखाया, इन्होंने फोर्स किया इंडस्ट्रीज को कि आप ऐसा करिए। तो कहने का मतलब ये है इन्होंने एक प्रकार से बैलेंस इस्टेब्लिश किया कैपिटलिज्म और सोशलिज्म के बीच। चाइना ने भी इन्हीं के पाथ को फॉलो करने की कोशिश की और चाइना को भी काफ़ी सक्सेस हासिल हुई। 1978 में जैसा हमने शुरुआत में डिस्कस किया, एलपीजी रिफॉर्म्स आना स्टार्ट हो गए थे चाइना में। वियतनाम भी इन्हीं के रास्ते पर चला, लेकिन ऑलमोस्ट 20 साल बाद। चाइना और वियतनाम दोनों ऐसे देश हैं जहां पे वन पार्टी कम्युनिस्ट गवर्नमेंट काम करती है, लेकिन इन दोनों देशों ने कोऑर्डिनेशन बेहतर इस्टेब्लिश किया विभिन्न सेक्टर्स में और अपनी पॉलिसीज को इफेक्टिवली इंप्लीमेंट किया। इसके बाद देखो आर्टिकल में ये बोला जाता है कि कई देशों में पॉलिटिकल डेमोक्रेसीज ने भी अहम रोल निभाया। जैसे इंडिया जैसे देश का एग्जाम्पल आप देख सकते हो कि गवर्नमेंट को प्रेशराइज किया गया विभिन्न सिविल सोसाइटी के ग्रुप्स के द्वारा या फिर आप कह सकते हो जनता के द्वारा कि वो पॉलिसीज ऐसी बनाए जिससे देश में डेवलपमेंट आए।
पॉलिटिकल डेमोक्रेसी में भी चेक्स एंड बैलेंस होते हैं। अगर सरकार ठीक से काम नहीं करती है तो पाँच साल बाद इलेक्शन होते हैं। हालांकि इलेक्शन में बहुत सारे फैक्टर्स काम करते हैं, लेकिन फिर भी गवर्नमेंट के ऊपर एक प्रेशर तो होता ही है कि ये दिखाना कि हमने काम किया है, हमने, हम देश को डेवलपमेंट के रास्ते पर लेकर गए हैं। उसके बाद आर्टिकल में कहा जाता है, देखो इकोनॉमिक ओपननेस ने एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया एशियन कंट्रीज की डेवलपमेंट में। इकोनॉमिक ओपननेस जैसे देखो लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, लेकिन आप क्यों नहीं कह सकते कि सिर्फ इकोनॉमिक ओपननेस से काम चल गया। इंडस्ट्रियल पॉलिसी डिसाइड की गई कई देशों के द्वारा और अपनी डिसाइड की गई इंडस्ट्रियल पॉलिसी को इफेक्टिवली उन देशों ने इंप्लीमेंट भी किया। तो आप कह सकते हो इंडस्ट्रियल पॉलिसी जो इफेक्टिवली इंप्लीमेंट की गई गवर्नमेंट्स के द्वारा, ये एक अहम फैक्टर रहा उन देशों की क्विक डेवलपमेंट में। लेकिन फ्यूचर में सिर्फ इंडस्ट्रियल पॉलिसी से या फिर इकोनॉमिक ओपननेस से काम नहीं चलने वाला है। फ्यूचर में टेक्नोलॉजिकल लर्निंग और टेक्नोलॉजिकल कैपेबिलिटी पर भी फोकस करना होगा एशिया के विभिन्न कंट्रीज को। अब लास्ट में कंक्लूजन की हम बात करें, देखो आज के समय में जो बैलेंस ऑफ इकोनॉमिक पावर है वो धीरे-धीरे एशिया की तरफ शिफ्ट कर रहा है। पहले यूके, फ्रांस ये बड़ी इकोनॉमिक पावर हुआ करते थे, लेकिन आज के समय में चाइना, इंडिया ये बड़ी इकोनॉमिक पावर्स हैं। फ्यूचर में एशिया की ग्रोथ कैसी होगी वो इस बात पर डिपेंड करता है कि अपॉर्चुनिटीज को कैसे भुना पाता है एशिया। अभी जो ट्रेड वार चल रहा है यूएसए और चाइना के बीच, इस प्रकार की सिचुएशन फ्यूचर में भी रह सकती है, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी भी आ सकती है, वर्ल्ड में कैसी सिचुएशन इमर्ज होती है। लेकिन देखो एक बात साफ है, 2030 आते आते एशिया में पर कैपिटा इनकम वर्ल्ड के रिलेटिव वही होगा जो हुआ करता था 1820 में। लेकिन फिर भी यूरोप के कई देश और यूएसए के मुकाबले में एशिया का जो पर कैपिटा इनकम है वो कम है और एशिया ग्रो कर जाएगा इस प्रकार से, लेकिन इनकम लेवल वेस्टर्न कंट्रीज के हिसाब से नहीं होगा। और ये भी देखो सच है कि 2050 आते आते एशिया जो है वर्ल्ड की टोटल इनकम में 50% से ज़्यादा कंट्रीब्यूट करना लगेगा और हमारी जो पॉपुलेशन है एशिया की वो भी वर्ल्ड की पॉपुलेशन का आधे से ज़्यादा हो जाएगी। मतलब एशिया की पॉलिटिकल और इकोनॉमिक सिग्निफिकेंस वही हो जाएगी जो 1820 में हुआ करती थी। ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया एशिया की ग्रोथ स्टोरी के बारे में। इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.